आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम culling की बात करेंगे। आपको पता ही है कि bird flu जो है वो आ गया है। कल मैंने bird flu पे एक प्रॉपर लेक्चर लिया है, आप जरूर देखिएगा कि bird flu कैसे फैलता है। देखो चिड़िया उड़ती हैं, हवा में ही सुसु पॉटी करती हैं अपने आप को बैलेंस करने के लिए, नीचे थोड़ी ना आएंगी। वो अगर चिड़िया इन्फेक्टेड है, उनमें फ्लू है, उनमें वायरस है, that means उनकी सुसु पॉटी से, उनकी टॉयलेट से ये एरोसॉल बन जाता है, एयर में फैल जाएगा। और उसके बाद जो भी चिड़िया इस एरोसॉल को अंदर लेंगी, कौवे या कोई भी माइग्रेटरी बर्ड्स, वो मरेंगी। तो ऐसे bird flu फैलता है। भारत में, भारत पिछले साल फ्री हो गया था, लेकिन अब फिर से रिपोर्ट हुआ है। तो दोस्तों इसमें एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं culling. तो कैसे poultry एनिमल्स को कर्ल्ड किया जाता है, हम इस लेक्चर में जानेंगे। हमने Test Series लॉन्च कर दी है दोस्तों, आईबी की जरूर खरीदें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, आठ से दस बजे तक तो क्वेरीज आंसर करता ही हूं, ट्रैवल करने वाला हूं। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो जरूर यहां पे आप फॉलो करें। तो आपको पता ही है हरियाणा, एमपी, महाराष्ट्र, हर जगह और आपका राजस्थान, इन सब जगह bird flu कंफर्म हो चुका है। डक्स और chickens को ऑलरेडी कर्ल किया। अब हरियाणा गवर्नमेंट ने यह बोला poultry बर्ड्स को भी कर्ल करेंगे। देखिए आप एक चीज समझिए, bird flu को एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं, तीन टाइप के होते हैं, लेकिन टाइप ए सबसे खतरनाक होता है, टाइप बी, टाइप सी इतना खतरनाक नहीं होता है। H one N five, H five N one, sorry, तो उल्टा बोल दिया। तो अब ऐसा है कि bird flu जो है, एक चीज आप समझिए कि पैंडेमिक आया, पैंडेमिक में वैसे ही नॉनवेज से दूर रहो, तो ये जो poultry बिजनेस था, poultry फार्मिंग नीचे गई, काफी लॉस में गए ये लोग। अब ये इंडस्ट्री अपने पैरों पे खड़ी हो रही थी, अब आ गया फिर से bird flu. लोगों ने ऑलरेडी चिकन खाना, एग्स खाना छोड़ दिया, फिर रेट्स नीचे जा रहे हैं और फिर लॉस हो रहा है। अब ये परेशान करने वाला है। ऊपर से देखिए यहां पे होता क्या है कि अगर माइग्रेटरी बर्ड्स हैं जो माइग्रेट करती है एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं, जिनको वाइल्ड बर्ड्स बोला जाता है। दो तरीके की चिड़ियाएं होती है, एक होती है वाइल्ड जंगली, वो आजाद है, कहीं पे भी जाए उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। एक होते हैं डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स या बर्ड्स, डोमेस्टिकेटेड एनिमल जिनको हम पालते हैं, जिन चिड़िया का हम पालन करते हैं, मुर्गी पालन, तो उन हम क्या करते हैं, हम chickens को डोमेस्टिकेट करते हैं ताकि उनसे अंडे निकाल सके, उनको बेच सके, है कि नहीं। तो culling हमेशा डोमेस्टिकेटेड बर्ड्स की की जाती है। अब दोस्तों एक poultry फार्मर ने, एक किसान ने इनकी फार्मिंग जो है, मुर्गी पालन, मतलब मुर्गियों को काफी पैसा लगा के पाला होगा, खर्च किया होगा, एक झटके में इनकी मुर्गियाँ, हालाँकि कॉम्पनसेशन इनको मिलता है, पैसे दिए जाते हैं, लेकिन एक झटके में इनकी मुर्गियों को खत्म किया जाता है। और यह जरूरी भी है, अगर हम नहीं खत्म करेंगे तो हमें बीमारियाँ आ जाएँगी। हम खुद bird flu, आपको बता दूँ कि मोर्टेलिटी रेट पता है bird flu में कितना है, जितना कोविड, कोविड का तो बहुत कम है, 60% ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन होता है नहीं, अभी तक इसके केसेस नहीं मिले हैं। लेकिन 1997 में हांगकांग में पहला केस मिला था जब bird flu बर्ड से इंसानों में आ गया था वायरस। तो यानी कि अगर आप क्लोज प्रॉक्सिमिटी में काम कर रहे हैं चिड़ियाओं के साथ और अगर वो इंफेक्टेड हैं, बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी आपको bird flu हो जाएगा। 60% चांसेस है दैट यू विल डाई, मतलब 60% मोर्टेलिटी रेट है। ठीक है, 100 में से 100 लोगों को अगर bird flu है तो 60 लोग उसमें मर सकते हैं। तो मोर्टेलिटी रेट बहुत ज्यादा हाई है, इसीलिए सतर्क रहने की जरूरत है और इसीलिए poultry बर्ड्स को कल किया जाता है। culling होता क्या है, इससे पहले मैं आपको बताऊँ, 12,700 सब्सक्राइबर हैं, यही वाला चैनल आप ज्वाइन करिएगा, ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है। culling की बात करें दोस्तों तो मास स्लॉटर आप समझ ही गए होंगे, डोमेस्टिक poultry बर्ड्स को मारा जाता है, एक जगह इकट्ठा कर लो और उन सबको खत्म कर दो, चिकन, डक्स या जिनमें भी यह संभावना है कि इनको bird flu हो सकता है। हालाँकि बहुत सारे बायोसेफ्टी जोन्स बनाए गए हैं, बट स्टिल जिनमें भी bird flu हो सकता है उनको खत्म कर दो, इसी को ही कहते हैं culling. अब जो भी डोमेस्टिकेटेड बर्ड्स होती हैं in an infected area, infected area वो एरिया जहाँ पे bird flu को डिटेक्ट किया जाता है, दे आर स्लॉटर्ड और उनके रिमेन्स को तुरंत दफना दिया जाता है। अब 1 किलोमीटर के रेडियस में culling होती है जहाँ पे इंफेक्शन, जैसे मान लो कि कहीं पे भी इंफेक्शन हुआ, उसके 1 किलोमीटर में जितनी भी चिड़िया हैं, जो भी डोमेस्टिकेटेड poultry बर्ड्स हैं, उन सबको मारा जाएगा, जिसको इंफेक्टेड जोन भी बोला जाता है। That means domesticated birds present in commercial farms, backyard farms या फिर लाइव बर्ड मार्केट्स खत्म कर दिया जाएगा। यह जरूरी है, क्यों जरूरी है? ताकि हम इंफेक्ट ना हो। इंसानों को तो बचा के रखना ही है, चाहे जो हो जाए, चिड़ियाओं को हम मारेंगे। अब दोस्तों सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, इसमें कोई दुख ही होने की बात नहीं है। मैं खुद एनिमल राइट्स को लेके बहुत ही वो रहता हूँ कि काफी एक्टिव रहता हूँ, शेयर भी करता रहता हूँ। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि जब बिना बात के, बिना बात के क्या जानबूझ के जो जानवर है उनको मारा जाता है, बेजुबानों को मारा जाता है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों हमारे पास कोई चारा नहीं है, अगर इनको नहीं मारेंगे तो हम मर जाएँगे। अब दोस्तों इस प्रोसेस को जितना ह्यूमेन बना सकते हैं उतना बनाओ। आमतौर पर प्रोसेस इतना ह्यूमेन होता नहीं है, लेकिन poultry इंडस्ट्री को भाई भारत में हजारों करोड़ poultry इंडस्ट्री से ही आते हैं, और महीनों की, महीने की बात कर रहा हूँ। तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो कमर्शियल बर्ड्स है, कमर्शियल फार्म्स है, वहाँ पे बर्ड्स को मारा जाता है। बैकयार्ड फार्म्स, इनफैक्ट जो, अ, लाइव बर्ड मार्केट है ना, जो कसाई बैठता है, अगर उसके पास भी चिड़िया इंफेक्टेड जोन है, जहाँ पे भी bird flu मिला, अगर एक किलोमीटर पे लाइव बर्ड मार्केट हुई, यानी कि जो कसाई है उसके पास भी अगर चिकन हुआ तो उसको भी हम मार देंगे, क्योंकि और कोई चारा नहीं है। ये देख सकते हैं इस तरीके से culling जो है वो की जाती है। ट्वेंटियथ सेंचुरी से culling को किया जा रहा है, चिड़ियों को मारा जा रहा है। जैसे जैसे हम चिड़ियों के पास आते जा रहे हैं, उनके पास जो वायरस है वो हमारे में आता जा रहा है, जूनोटिक। तो इसीलिए वायरस तेजी से ना फैले, चिड़ियों को मार दो। और एवियन इन्फ्लुएंजा जो है ये तो बहुत ही ज्यादा खराब है। और यहाँ पे जो डाइवर्सिफिकेशन है, मैंने बताया ना कि वायरस जो है वो म्यूटेट करता रहता है, मैंने लेक्चर भी दिए थे। और अभी यूके वाला वेरिएंट कोविड भी तो म्यूटेट कर गया है। तो भाई म्यूटेशन की सारी पॉसिबिलिटी को खत्म कर दो ताकि स्ट्रेन्स जो है वो ज्यादा डेवलप ही ना हो पाए। भाई अगर हम चिड़ियों को नहीं मारेंगे तो 100, 110, 120, 200 से ज्यादा स्ट्रेन आ जाएंगे, वो बार बार म्यूटेट करेगा। तब आप क्या करेंगे, इससे पहले ही खत्म कर दो। culling पहले to stop the viral disease, किसी भी वायरल डिजीज, वायरल डिजीज मतलब जो वायरस से होता है, किसी भी वायरल डिजीज को रोकने के लिए की जाती थी ताकि चिड़िया जो है वो दूसरी चिड़ियाओं को ये डिजीज ना दे सके, ये बीमारी ना दे सके। लेकिन अभी बात करें तो it is now aimed at protecting humans. मैंने बताया कि पहले पहला केस हांगकांग में आया था 1997 में। हांगकांग में एक इंसान bird flu से इंफेक्ट हो गया था और उसकी जान चली गई थी। तब से काफी केसेस भारत में 2006 में महाराष्ट्र में इसको डिटेक्ट किया गया था। 2018 में इसका भयानक आउटब्रेक हुआ था भारत में, काफी मतलब bird flu समय बहुत चला था। तो इसीलिए बड़ा जरूरी है कि हम अपने आप को प्रोटेक्ट करें और इसके लिए भी culling करना जरूरी है। तो क्या सिर्फ poultry बर्ड्स को ही हम कल करते हैं? बिल्कुल, आप डोमेस्टिकेटेड poultry बर्ड्स को ही तो कल करेंगे ना, वाइल्ड बर्ड्स को कहां कल कर पाएंगे? वाइल्ड और अदर बर्ड्स से ही तो ये वायरस फैलता है। लेकिन आपके पास क्या है, सिर्फ डोमेस्टिकेटेड poultry बर्ड्स, तो उनको ही आप कल करेंगे। उसके बाद भारत में कैसे बर्ड्स को मारा जाता है, culling कैसे हो रही है? देखिए भारत में गला पकड़ा जाता है और मरोड़ दिया जाता है, ठीक है, सर्विकल डिसलोकेशन होता है। और यह प्रोसेस जो है सरकार कहती है काफी ह्यूमेन है। यहां पे जो action plan for prevention control and containment of avian influenza है, ये बताते हैं कि ये वाला जो ऐसे गर्दन को मरोड़ने वाला जो प्रोसेस है काफी ह्यूमेन है, इससे तुरंत चिड़ियों की जान चली जाती है। लेकिन दोस्तों अभी प्लान को थोड़ा रिवाइज किया गया है। अब इस रिवाइज प्लान में क्या है कि यहां पे जो कलर्स हैं उनको ओरल एनेस्थीसिया देना है। ये सबसे ह्यूमेन है यार, चिड़ियों को बेहोश कर दो, पता ही नहीं चलेगा। भाई देखो गर्दन मरोड़ने में दर्द होता है और कहीं अगर पूरी तरीके से नहीं मरी तो वो और तड़पेगी।
है कि नहीं? तो इससे अच्छा आप ओरल एनेस्थीसिया दे दो, बेहोशी की दवा दे दो, और जैसे ही चिड़िया बेहोश हो जाए उनको खत्म कर दो। अगर चिड़िया का वेट तीन किलोग्राम से ज्यादा है तो आप उसको इस तरीके से मारोगे। अब रिकमेंडेशन हुआ क्या है? ओ आई ई। देखो प्लान को इसीलिए रिवाइज किया गया है क्योंकि कुछ ऐसी संस्थाएं हैं जो जानवरों के लिए भी काम करती है और ये बहुत अच्छी बात है। O I E World Organisation for Animal Animal Health, पता है मारना जरूरी है तो आप ऐसे मारो कि दर्द ना हो। ओआई ओआईई ने पूरा एक मैनुअल बनाया है कि कैसे जानवरों को मारना चाहिए। अगर जानवरों में कोई ऐसा वायरस है या डिजीज है और अगर हमको उसको कंट्रोल करना है तो कैसे हम जानवरों को मारे, ये बाकायदा रिकमेंडेशंस है, मैनुअल है। तो हमने इसको मद्देनजर रखते हुए पूरे प्लान को रिवाइज किया है। अब आपको पता ही है कि बर्ड के जो रिमेन्स हैं, एक बार खत्म हो गया, बचा क्या उनकी लाश, उनको या तो जला दिया जाता है या फिर उनको बरी दफना दिया जाता है, गड्ढा खोदते हैं वहां पे दफना दिया जाता है, दफन कर दिया जाता है, ठीक है, ताकि ये मरने के बाद भी ये ना फैले, इन्फेक्ट ना हो कोई भी। अब वो आई यही कहता है कि सर्विकल सर्विकल डिसलोकेशन या फिर जो नेक रिंगिंग होता है, जो गला मरोड़ते हैं, आ, इससे बेस्ट है कि आप पहले एनेस्थीसिया दे दो, आप चिड़ियों का अनकॉन्शियस कर दो, उसके बाद आप कैसे भी मारो, ठीक है। जब वो बेहोश रहेंगी तब उनको पता नहीं होगा, उसके बाद आप उनका गला मरोड़ दो तो वो तड़पेंगी नहीं। तो सर्विकल डिसलोकेशन एक नॉन इन्वेजिव किलिंग है। भाई हम इन्वेज काट थोड़ी ना रहे चिड़ियाओं को, जैसे जो कसाई क्या करते हैं वो काटते हैं, है ना, वो क्या करेंगे, वो काटेंगे, काटी गर्दन सीधा काट देते हैं, या फिर वो आ, मतलब कुछ कसाई जो है वो गर्दन मरोड़ते भी हैं, लेकिन काटना is invasive. Cervical dislocation is non invasive killing method. अब हम देखिए बहस यही है ना कि क्या ये प्रोसेस जो है, जिस तरीके से हम चिड़ियों को मार रहे हैं, क्या ये ह्यूमेन है? लार्जर बर्ड्स को आप नेक रिंगिंग नहीं कर सकते, भाई बड़ी चिड़िया है उसमें bird flu है तो कहां से उसकी गर्दन मरोड़ दोगे, मुश्किल होता है ये एडिशनल, और बर्ड्स को भी एडिशनल स्ट्रेस आता है हैंडलिंग की वजह से। तो बेस्ट क्या है? बेस्ट यही है कि आप पहले एनेस्थीसिया दे दो, उसके बाद अपने हिसाब से मार दो। अब और बहुत सारे culling मेथड्स है, जैसे इलेक्ट्रिकल मेथड होता है, लीथल इंजेक्शन होता है, डिकैपिटेशन होता है। देखिए जितने भी ये मेथड्स हैं, मारना ह्यूमन तो होगा नहीं, ह्यूमन होगा आपको लगता है मारना इंसानियत का काम कहां से हो गया, लेकिन हमको अपने बचाने के, अब खुद के खुद के बचाव के लिए चिड़ियों को मारना पड़ता है। अब दोस्तों जितने भी मेथड्स हैं इनके अपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं, ठीक है। अब जैसे गर्दन मरोड़ दी तो जल्दी मर जाएगा तुरंत, लेकिन दर्द भी होता है काफी ज्यादा। अरे अब हम ही लोग की जरा सा अगर गर्दन में नस चढ़ जाती है तो कितना दर्द होता है। अब dislocation is obviously not a painless method, भाई दर्द तो होता ही अभी मैंने बताया। अब देखिए यहां पे लवलेश गुप्ता ने क्या बताया, 2014 में जब आउटब्रेक हुआ था तो बड़ी चिड़ियों को मारा गया था जो 25 साल की थी। अब उन्होंने बोला देखिए मारना जो है ना वो 100 में से 90 लोग इसको नकारेंगे, किसी को भी पसंद नहीं है।
ये डक्स, इन डक्स को मारा गया था। तो गुप्ता जी कहते हैं कि ये जो culling ऑपरेशन चंडीगढ़ में किया था, सुखना लेक चंडीगढ़ में, ये इतना पेनफुल था। जब आप लेक पे जाते हो और जब आपको चिड़िया मिलती हैं, डक्स मिलती हैं, हंस मिलते हैं, सारस मिलते हैं, मजा नहीं आ जाती है, इतना अच्छा लगता है। कुछ लोग तो खाली इन्हीं चिड़ियों को देखने जाते हैं, अब उन बेचारी को मार रहे हैं, क्या करें, दिल बड़ा मजबूत करना पड़ता है तभी ये अब ऑपरेशन कर पाते हैं, क्योंकि ये चिड़िया जो है वो शहर की खूबसूरती का एक पार्ट है। बट bird flu फैला है तो हमको ये करना पड़ेगा, हमारे पास और कोई चारा नहीं है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।